हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने भ्रंश यानी कि फॉल्ट के बारे में बात की थी और विस्तार से चर्चा की थी। आज की इस क्लास में हमें अपक्षय के बारे में बात करनी है, अपक्षरण के बारे में बात करनी है। और इससे पहले आप लोगों को बता दूं, ये सभी क्लासें आपकी स्टेट PCS और सिविल सर्विस प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है। इसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो प्रीलिम्स का सिलेबस है आपका, उसकी सभी क्लासें आपको यही मिल जाएंगी और क्रम से मिल जाएगी, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। आप लोगों में से एक और डाउट है, एक और सवाल रहता है, क्या ये क्लासें वनडे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसका सिलेबस देखिए, उसके पुराने क्वेश्चन पेपर देखिए चार से पाँच साल पुराने, और उसमें देखिए क्या भौतिक भूगोल से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर पूछे जा रहे हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। देखिए, बात आती है अपक्षय और एक शब्द होता है अपरदन। क्या? अपक्षय और अपरदन, लेकिन दोनों में अंतर है। विनाश आप देखिए चट्टान का दोनों के कारण होता है, लेकिन दोनों में थोड़ा अंतर है। देखिए, अगर आप सोचिए किसी भी मौसम परिस्थिति, मौसमी घटना के कारण अगर किसी का क्षरण होता है, विनाश होता है, और वो आप देखिए अपनी जगह पर रहता है। जैसे अपक्षय देख लीजिए, ये वह प्रक्रिया होती है जिसको द्वारा पृथ्वी की सतह पर मौजूद जो चट्टानें रहती है ना, मान लीजिए चट्टान है, इसमें टूट फूट हो जाती है, इसका विनाश हो जाता है। और यह अपरदन से अलग है क्योंकि इसमें टूटने से निर्मित भू पदार्थों का एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण परिवहन नहीं होता है। जो आप देखिए कि एक तरह से जो भी पदार्थ टूटते हैं, भूपरतें टूटती हैं, वो उसी जगह पर रह जाते हैं। लेकिन अपरदन क्या रहता है? अपरदन आप सभी जानते हैं कि अपरदन में एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है। और अपरदन वह प्राकृतिक घटना है जिसमें चट्टानों का विखंडन और परिणाम स्वरूप निकले ढीले पदार्थों का जल, पवन इत्यादि प्रक्रमों द्वारा स्थानांतरण हो जाता है, एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है। और अपरदन के प्रक्रमों में वायु, जल, हिमनद और सागरीय लहरें प्रमुख होती हैं। तो इनका टूट कर विनाश होकर अपनी जगह रहना अपक्षय है और एक जगह से दूसरी जगह चला जाना अपरदन है। सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा।
अब आप देखिए, अगर आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आता है, मुख्य परीक्षा में आप लोग लिख रहे होते हैं, किसी और एग्जाम में लिख रहे होते हैं, तो अपक्षय की परिभाषा क्या लिखेंगे आप लोग? इसमें आप लोग लिखेंगे कि मौसम की विभिन्न स्थितिक क्रियाओं द्वारा चट्टानों में टूटने फूटने को अपक्षय या अपक्षरण कहते हैं और इसे मौसमीकरण भी कहते हैं, यानी कि नुकसान होना, टूटना फूटना। और इस क्रिया में चट्टानों का विघटन और अपघटन की क्रियाएं सम्मिलित हैं और विघटन में चट्टानें बल के शक्तियों द्वारा चटक कर टूट फूट जाती हैं और अपघटन में रासायनिक क्रिया द्वारा चूर्ण बन जाती हैं और विखंडन, विघटन और अपघटन होते समय चट्टानों का स्थानांतरण नहीं होता है, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाती है। और एक और इनकी स्पार्क्स महोदय की परिभाषा याद रखिएगा। इनके शब्दों में अगर आप देखें तो प्राकृतिक कारकों द्वारा अपने ही स्थान पर चट्टानों का भौतिक और रासायनिक विधि द्वारा जो विघटन और अपघटन होता है इसे अपक्षय कहते हैं। ये परिभाषाएं जरूर लिख दीजिएगा। आर्थर होम्स के अनुसार अगर हम देखें तो अपक्षय उन भूपृष्ठीय प्रक्रमों का प्रभाव है जो सेलों के विनाश और विघटन में सहायक होते हैं, परंतु इनमें ढीले पदार्थों का बड़े पैमाने पर परिवहन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब बात आती है कि अपक्षय weathering होते कितने प्रकार के हैं, कितने टाइप के होते हैं। तो अपक्षय मुख्यतः मौसम के तत्वों द्वारा होते हैं, मौसमी घटनाओं के द्वारा होते हैं और इसके अतिरिक्त जीव जंतु, पेड़ पौधे और मनुष्य भी निरंतर चट्टानों को तोड़ते फोड़ते रहते हैं, ये आप सभी जानते हुए। और इस प्रकार के अपक्षय को जैविक अपक्षय को जैविक अपक्षय कहते हैं। और अपक्षय तीन तरह के होते हैं। कितने? तीन तरह के होते हैं। कौन कौन से? एक तो आप देखेंगे भौतिक या यांत्रिक अपक्षय, और दूसरा है रासायनिक अपक्षय, और तीसरा है जैविक अपक्षय। तो ये तीन प्रकार आपको याद रखना है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि भौतिक अपक्षय के बारे में बात करते हैं, जिसे आप लोग यांत्रिक अपक्षय भी कहते हैं। और देखिए अपक्षय का सीधा सा अब आप लोग समझिए, अपरदन मतलब अपक्षय का अर्थ क्या होता है। अपक्षय का मतलब होता है छिलना या नाश हो जाना। ठीक है, और आप लोग देखते हैं कि कह भी सकते हैं आप लोग किसी व्यक्ति से कि आपका अपक्षय हो रहा है, विनाश हो रहा है, नाश हो रहा है। तो भौतिक अथवा यांत्रिक अपक्षय को निम्न प्रकार से जाना जा सकता है। किस तरह से? एक तो सूर्य ताप के द्वारा, इसमें सूर्य ताप द्वारा चट्टानों के अपक्षय कार्य कार्य शुष्क और उष्ण मरुस्थलीय प्रदेशों में अधिक होता है। मान लीजिए कोई आप देखिए कि इस पर एक तरह से ये चट्टान है, इस पर आप देखिए कि अगर धूप पड़ती है तो ये फैलती है, और जैसे ही आप देखिए धूप जाएगी, रात का समय होगा, ये क्या होगी, फिर से अपनी स्थिति में आ जाएगी। इस तरह से आप देखेंगे बढ़ती रहेगी, घटती रहेगी और अपक्षय होता रहेगा। ठीक है, आप लोग एक बॉल ले लीजिए, आप देखते हैं दबाते हैं, फिर आप लोग छोड़ देते हैं, फिर दबाते हैं, फिर छोड़ देते हैं। तो इस तरह से आप देखते हैं कि एक समय ऐसा आता है कि उसमें टूट फूट होने लगती है।
और इसका कारण यह है कि इन इन प्रदेशों में दिन के समय तापमान अधिक हो जाता है और रात्रि के समय नीचे गिर जाता है और दिन में अधिक तापमान के कारण चट्टानें फैलती हैं और रात्रि के समय तापमान में कमी आने जाने से चट्टानें सिकुड़ जाती हैं। चट्टानों की इस प्रकार फैलने और सिकुड़ने से उनमें तनाव उत्पन्न होता है और दरारें पड़ जाती हैं और इस प्रकार चट्टानें बड़े बड़े टुकड़ों में विघटित होने का पिंड विच्छेदन कहते हैं। क्या कहते थे? पिंड विच्छेदन कह देते हैं। यहाँ देखिए आकृति भी आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। देखिए अंत में अलग हो जा रही है। कई चट्टानें विभिन्न खनिजों द्वारा निर्मित होती हैं और ताप के प्रभाव अधीन विभिन्न मात्रा में फैलती हैं या फिर तथा सिकुड़ती हैं। और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे क्या होता है। परिणाम स्वरूप ये कुछ उदाहरण आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। परिणाम स्वरूप ये चट्टानें छोटे छोटे कणों के रूप में विघटित हो जाती हैं और इसे कणिकामय विघटन कहते हैं। देख लीजिए यहाँ एक चट्टान हो गई, इस तरह से आप लोग चट्टानों के आसपास देखते रहते हैं, ठीक है। और इस विधि से चट्टानों के टूटने से बने हुए चूर्ण को शैल मलबा कहते हैं। और शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों में सूर्यास्त के आधे घंटे के अंदर बंदूक के चलने की की सी आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ें चट्टानों के टूटने से उत्पन्न होती है। शुष्क मरुस्थल प्रदेशों में रहते होंगे तो मालूम भी होगा, ठीक है। ये आप देखेंगे अपसल्कन हो गया, इस तरह से टूटती फूटती रहती है। ये पिंड विच्छेदन हो गया, इस तरह से टूटती रहती हैं चट्टानें। या फिर आप लोग इसे भी देख लीजिए, चट्टानों का टूटकर टूटकर विघटन होना, एक चट्टान हो गई, उसके बाद ये छोटे छोटे टुकड़े दिखाई दे रहे हैं। और इस तरह से आप देखेंगे चट्टानों के विघटन के विभिन्न तरीके हो गए, स्वरूप हो गए एक तरह से, ठीक है। तो इन्हें भी याद रख लिया करिएगा। अब आप लोग देखेंगे कुछ चट्टानों चट्टानें ऊष्मा की उत्तम चालक नहीं होती है और इन चट्टानों का ऊपरी भाग शीघ्र ही गर्म हो जाता है और भीतरी भाग ठंडा ही रहता है। और इस तरह से आप देखेंगे कि ऊपरी भाग परत फैलकर भीतरी भाग से अलग हो जाती है और टूटकर चूर चूर हो जाती है और चट्टानों की ऊपरी पर ठीक उसी प्रकार से नष्ट होती है जैसे प्याज के छिलके उतारे जाते हैं। और इस प्रकार को आप देखते हैं कि क्या करते हैं, इस तरह की पल्लवीकरण अथवा अपसल्कन कहते हैं। प्याज को तो आप लोगों ने देखा भी होगा। पाला, पाला से क्या होता है? फ्रॉस्ट से ऊंचे अक्षांशों, जो उच्च अक्षांश हैं और हिमालय जैसे उच्च पर्वतीय प्रदेशों में पाला चट्टानों को तोड़ता फोड़ता रहता है और दिन से समय चट्टानों की दरारें में जल भर जाता है और रात्रि को तापमान हिमांक से कम होने के कारण जम जाता है और जमने से उसका आयतन बढ़ जाता है और 9 घन सेंटीमीटर जल जमकर बर्फ में परिवर्तन होता है, तब वह 10 घन सेंटीमीटर स्थान घेरता है और आप देखते हैं कि वो फट जाएगा। और इससे चट्टानों पर लगभग 15 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर दबाव पड़ता है और चट्टानें चट्टानें टूट फूट जाती हैं और परिणाम स्वरूप दरारों का आकार बड़ा हो जाता है और अगले दिन अधिक जल इन दरारों में में प्रवेश कर सकता है और चट्टानें अधिक मात्रा में टूटती हैं और इस प्रकार क्रिया को जमन पिघलना भी कहते हैं। मान लीजिए दिन में पानी भर गया, फिर रात में जमा और आप देखिए चौड़ी वो खाई हो गई एक तरह से आप कह सकते हैं, जो उसमें आप देखेंगे भरा होगा जल, आगे और जल भरेगा और आ, फिर रात में आप देखिए और फैलेगा वो। इस तरह से भी टूट फूट होता है चट्टानों में। यहाँ एक देख सकते हैं आप लोग रात्रि के समय बर्फ, यहाँ आप देखिए दिन में पानी भर गया, ठीक है, फिर आप देखिए रात में जमा और फैल गया, फिर आप देखिए इस तरह से बढ़ती गई। पानी के जमने से बर्फ बढ़ना और आयतन बढ़ने से चट्टानों को टूटना। दिन के समय आप देखिए जल, दिन के समय जल भरेगा और रात में जम जाएगा, तो उसी की बात हो रही है। दरारों में एकत्रित हुआ जल। एक आप देखिए दाब मुक्ति रहता है, प्रेशर रिलीज। भूपृष्ठ के निचले भाग में आग्नेय और उपांतिक चट्टानों प्रचंड दाब कारण संकुचित अवस्था में रहती हैं और अपरदन के कारण जब ऊपर ऊपर की चट्टानें हट जाती हैं तो नीचे की चट्टानों को दाब से मुक्ति मिल जाती है। क्या मिल जाती है? प्रेशर एक तरह से हट जाता है और प्रेशर हट जाता है तो इस दाब मुक्ति के कारण ये चट्टानें थोड़ा सा फैल जाती हैं, यानी कि उन्हें आज़ादी मिल गई एक तरह से। मान लीजिए कि आप सीट पर एक पर बैठे हुए हैं, तीन सीट है और आप देखिए कि तीनों लोग बैठे होंगे तब तो आप बड़े सिकुड़ के बैठे होंगे, लेकिन दो बगल वाले भाग जाएंगे तो आप फैल जाओगे। तो उसी की बात हो रही है एक तरह से, ठीक है। तो इसे जरूर याद रखिएगा। और चट्टानें फैल जाती हैं और उसमें दरारें पड़ जाती हैं और इस प्रकार दाब मुक्ति के कारण चट्टानों का पिघल विघटन होता रहता है। इस क्रिया द्वारा मुख्यतः ग्रेनाइट और संगमरमर जैसी स्थूल चट्टानों का अपक्षय होता है, ठीक है। तो दाब मुक्ति से हो गया। ये प्रकार आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनके क्वेश्चंस डायरेक्ट ही पूछ लेगा। और आप देखेंगे इसमें फिर आपको ये रासायनिक अपक्षय, ये भौतिक अपक्षय हो गया, अब ये रासायनिक अपक्षय की बात हो रही है, अपक्षय की। तो रासायनिक क्रिया द्वारा चट्टानों के विघटन को रासायनिक अपक्षय कहते हैं। इसमें जल हो गया, विभिन्न प्रकार की गैसों के मिश्रण मिश्रण सक्रिय होते हैं और रासायनिक अपक्षय अधिकतर उष्ण और आर्द्र प्रदेशों में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसमें सबसे पहले आप देखिए ऑक्सीकरण।
ऑक्सीजन द्वारा सेलों पर होने वाले प्रभाव को ऑक्सीकरण कहते हैं और इस क्रिया में जल तथा वायु में मिली हुई ऑक्सीजन लोहे युक्त सेलों को ऑक्साइड के रूप में बदल देती है और लोहे को जंग लगा जाता है, लग जाता है और इस प्रकार लोहे युक्त चट्टानें भुरभुरी होकर नष्ट हो जाती हैं। लोहे को आप लोग देख लीजिए, लोहे को एक तरह से चट्टान ही मान लीजिए, तो उस पर भी तो आप देखते हैं कि जब जंग लग जाता है कुछ समय के बाद वो भुरभुरी हो जाती है, टूट जाती है। तो चट्टानों में लोहे की मात्रा होगी तो उसी की बात हो रही है। एक आप देखें कार्बनिकीकरण, जब जल में घुला हुआ कार्बन चट्टानों पर प्रभाव डालता है तो उसे कार्बनिकीकरण कहते हैं। कार्बन जल में घुलकर कार्बनिक अम्ल का निर्माण करता है और यह अम्ल चूना युक्त चट्टानों को शीघ्र ही घोल डालता है और भूमिगत जल चूना पत्थर के प्रदेशों में बड़े पैमाने पर अपक्षय करता है। और अनुमान है कि आर्द्र जलवायु में कार्बनीकरण द्वारा चूना पत्थर प्रदेशों में भूतल प्रति 1000 वर्षों में लगभग 5 सेंटीमीटर नीचा हो जाता है। तो ये भी कहानी है। अब देखिए भौतिक और रासायनिक को देख लिया तो इसमें भौतिक और रासायनिक अपक्षय में अंतर क्या होता है। ये अंतर हो सकता है कि देखिए कई परीक्षाओं में पूछ ले आप लोगों से, सिविल सर्विस ना में ना पूछे, वैसे भी तो आप लोग कॉलेज में पढ़ते रहते हैं, स्कूल में पढ़ते रहते हैं, तो उस तरह के एग्जाम में भी पूछ ले। सबसे पहले आप लोग भौतिक अपक्षय को देखिए। इसमें भौतिक बल द्वारा चट्टानों का विघटन होता है, टूटना फूटना होता है। भौतिक अपक्षय में चट्टानों में कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता है और बल के अपक्षय के मुख्य कारक ताप पाल, ताप पाला, दाब मुक्ति होते हैं और इसमें चट्टानों में एक ही काफ़ी गहराई तक, एक साथ ही काफ़ी गहराई तक प्रभाव, प्रभावित होती है। भौतिक अपक्षय में चट्टानों में उपस्थित मजबूत खनिज भी टूट जाते हैं। वल्कित अपक्षय के उदाहरण शुष्क तथा शीत प्रदेशों में पाए जाते हैं। वहीं अगर आप लोग रासायनिक अपक्षय को देखें, chemical weathering को देखें, तो इसमें रासायनिक क्रिया चट्टानों का अपघटन होता है और रासायनिक अपक्षय में भौतिक बल का महत्व नहीं होता है और चट्टानों में रासायनिक परिवर्तन आ जाता है। रासायनिक अपक्षय के मुख्य कारक ऑक्सीकरण, कार्बनीकरण, जलयोजन तथा विलयन है और इसमें चट्टानें केवल तल पर ही प्रभावित होती हैं। और रासायनिक अपक्षय में क्वार्ट्ज जैसे रासायनिक प्रतिक्रिया विरोधी खनिज प्रभावित नहीं होते और रासायनिक अपक्षय के उदाहरण उष्ण तथा आर्द्र प्रदेशों में मिलते हैं देखने को। ठीक है, जलयोजन, जब हाइड्रोजन गैस जल में मिलकर चट्टानों का अपक्षय करती है उसे आप लोग जलयोजन कह देते हैं। भूपटल में कुछ ऐसे खनिज भी होते हैं जो हाइड्रोजन युक्त जल को सोखने के बाद फूल जाते हैं और भारी हो जाते हैं और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे दबाव के कारण चट्टानें टूट फूट जाती हैं और उनका रंग रूप बदल जाता है। फेल्डस्पर इस क्रिया द्वारा क्लोरीन मिट्टी परिवर्तित हो जाता है। आप लोग और विस्तार से इसे पढ़ने की अगर इच्छा रखते हैं, दिलचस्पी रखते हैं, तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा। और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो देखिए NCERT तो आप लोगों को 2 से 3 बार पढ़ लेनी चाहिए। अब आप लोग कहेंगे कि पहले तो पढ़ी हुई है, तो ऐसा कुछ नहीं है, अभी पढ़ी है, पहले किस तरह की पढ़ी हुई है इसे आप लोग भी जानते हैं। अब बात आती है कि तीसरे तरह की जैविक अपक्षय, जिसे आप लोग biological weathering कहते हैं। जैविक अपक्षय में जीव जंतु, वनस्पति और स्वयं मनुष्य का प्रभाव महत्वपूर्ण होता है। कैसे होता है ये आप देखिए, वनस्पति द्वारा अपक्षय। जीव जंतु भूपटल पर लाखों प्रकार के जीव जंतु जैसे चूहे, केंचुए, खरगोश, लोमड़ी, गीदड़, बिच्छू, बिच्छू, बिज्जू, चींटियां, दीमक आदि अपने निवास के लिए चट्टानों को काटकर बिल बना लेते हैं। अब देखिए चूहे बना लेते हैं, आपने देखा होगा, उसी में आप देखते हैं कि सांप जाते हैं, रहते भी हैं, उन्हीं का भोजन भी करते हैं और इससे चट्टानें दुर्बल होकर विखंडित हो जाती हैं। और आर्थर होम्स के अनुसार प्रति एकड़ मिट्टी में एक लाख पचास हजार केंचुए हो सकते हैं, जो एक वर्ष में दस से पंद्रह टन चट्टानों को बारीक मिट्टी बनाकर नीचे से ऊपर ले जाते हैं। अब मान लीजिए कि देखिए उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, इस चट्टान में मान लीजिए कि केंचुए किसी ने अपना घर बना लिया, अंदर से आप देखिए कि किस तरह की हो गई, मुलायम हो गई, खोखली हो गई। अब आप देखिए इस पर जैसे ही थोड़ा बहुत दबाव पड़ेगा ये टूट फूट जाएगी, और या आप देखिए कि और आप देखिए वो फैलता जाएगा, घर अंदर खोखली होती रहेगी, एक समय ऐसा आ जाएगा कि वो एक तरह से खत्म खत्म हो जाएगी, टूट फूट जाएगी पूरी तरह से। वनस्पति द्वारा कई पेड़ पौधे चट्टानों की दरार में उग जाते हैं और बढ़ने के साथ ही इन चट्टानों की दरारों पर अधिक का अधिक दबाव डालने लगते हैं, इनसे चट्टानों की दरारें अधिक चौड़ी हो जाती हैं और चट्टानें टूट फूट जाती हैं। अब आप देख लीजिए कि मान लीजिए कोई पेड़ है और वो आप देखिए किसमें पत्थर पर हो गया, पत्थर की कोई थोड़ी सी आप देखिए उसमें जगह हो, वहाँ उसकी जड़ें आप देखिए फैलेंगी, तो इस तरह से भी आप देखेंगे चट्टानों का टूट फूट होता है। तो उन्हीं की बात हो रही है वनस्पति के द्वारा। मनुष्य के द्वारा किस तरह से होता है? मनुष्य अपनी आवश्यकताओं के लिए खाने खोदता है, सुरंगें बनाता है, भवन निर्माण के लिए चट्टानों को तोड़ता है, और इस तरह से मनुष्य स्वयं अपक्षय का एक महत्वपूर्ण कारक है। और मनुष्य की तो सबको आपको दिखती भी है, सामने से दिखती है, ठीक है। अब देखिए मास बे, वेस्टिंग क्या होता है? बेहद क्षरण। तो बेहद यानी कि बड़ी मात्रा में को बेहद संचालन अथवा अनुढाल संचलन भी कहते हैं आप लोग। और इस प्रक्रिया के अंतर्गत मृत्तिका सॉइल किसी भी भूखंड के ऊपरी परत अथवा उसका आवरण बिस्तर और सेल मलबा गुरुत्वाकर्षण द्वारा खींचकर ढाल से नीचे की ओर लुढ़कते हैं। और स्पष्ट है कि बेहद क्षरण की प्रक्रिया में गुरुत्वाकर्षण की मुख्य भूमिका होती है। किसकी? गुरुत्वाकर्षण की। अब आप लोग कहेंगे कि एक गुरुत्वाकर्षण क्या होता है, ग्रेविटी क्या होता है? तो देखिए ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं, ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं एक दूसरे को एक विशेष बल के साथ अपनी तरफ खींचती हैं और प्रकृति की इस प्रक्रिया को ही हम लोग गुरुत्वाकर्षण कह देते हैं। क्या कह देते हैं? गुरुत्वाकर्षण कह देते हैं। दो कणों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल उन कणों की संहतियों के गुणनफल का समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कणों के बीच कार्य करने वाले परस्पर आकर्षण को गुरुत्वाकर्षण, उससे उत्पन्न होने वाले गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। उत्पन्न होने वाले बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। इसे भी आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा अच्छे से। और चट्टान, बेहद चट्टानें ढलान के साथ साथ लुढ़क कर उच्च भाग में, उच्च भाग से निम्न भाग की ओर अग्रसर होती हैं। और यह क्रिया महाद्वीपों की ऊंचाई को कम करने की एक प्रमुख कारक भी है। जो महाद्वीप है ना, उनकी ऊंचाई को कम करने में इनकी भी भूमिका है। और अपरदन प्रक्रमों को सामान्य पदार्थ प्रदान करती है और बेहद क्षरण की गति में बड़ी विविधता पाई जाती है और यह इतनी मंद हो सकती है कि सामान्यतः दिखाई भी ना दे और हिमघाव की भांति अति तीव्र भी हो सकती है, तेजी से भी हो सकती है और बहुत कम भी हो सकती है, स्लो भी हो सकती है। परिणाम स्वरूप बेहद क्षरण प्रक्रिया को निम्नलिखित दो भागों में बांटा गया है। किस तरह से, ये आप देखिए मृदा विसर्पण, ये आप लोग देख लीजिएगा, देख लीजिए यहाँ मंद संचलन, इसमें आप देखेंगे मंद संचलन में मृदा विसर्पण हो गया, शैल विसर्पण, ढाल मलबा या फिर पाद मलबा, मृति सर्पण। दूध संचलन में देखें तो मृदा प्रवाह, भूस्खलन, शैल स्खलन, अप अवसर्पण, शैलपाल, मलबा स्खलन और भूमि सर्पण, पंख प्रवाह। इसमें आप अगर आप सबसे पहले कि मंद संचलन में देखें, स्लो मूवमेंट, विस्थापित चट्टानी ब्लॉक यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे, इस तरह का नीचे की ओर झुकाव। फिर आप देखिए मृदा के विसरण का क्षेत्र, फिर इस तरह से आप देखिए टूटी हुई पितिधारक दीवार, आधारभूत चट्टाने, मृदा विसर्पण। मृदा विसर्पण की बात करें तो सॉइल क्रीप की बात हो रही है। बरसाती जल से मृदा ढीली हो जाती है, पानी के मतलब आप सोच रहे हैं बरसात के टाइम की बात हो रही है। गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव अधीन मृत्तिका और आवरण बिस्तर धीरे धीरे ढाल से नीचे की ओर फिसलने के पश्चात ढाल के आधार तल पर एकत्रित हो जाते हैं और इस प्रकार के मृदा संचय भू आकृतियों की जड़ों के चारों ओर दीवारों के आधार पर और निम्न भूमियों में स्थान स्थान पर देखे जा सकते हैं। शीत जलवायु वाले क्षेत्रों में जल के स्थान पर तुषार, फ्रॉस्ट और हिम के पिघलने से मृदा विसर्पण होता है और जब हिम के कण बढ़ते हैं तो उनके प्रसार के भार के कारण शैलों के टुकड़े ढाल के नीचे की ओर धकेले जाते हैं। और मृदा विसर्पण के मुख्य कारणों में शैलों का गर्म तथा ठंडा होना, तुषार का बढ़ना, मृदा का जल से भीगना, फिर सूखना, बिल में रहने वाली जंतुओं द्वारा भूमि का अपक्षय करना, भूकंपों द्वारा शैल आवरण और मृत्तिका की परत में हलचल पैदा करना प्रमुख है। शैल विसर्पण, मृत्तिका के नीचे स्थित चट्टान की परत को आधार शैल कहते हैं और इस आधार शैल का विखंडन होता है और विखंडित विखंडित शैल पदार्थ गुरुत्वाकर्षण के प्रभावाधीन ढलान के साथ नीचे की ओर सरकता रहता है। और जब किसी क्षेत्र की मिट्टी की परत ढाल के साथ सड़क का निम्न भाग में विसर्पित विसर्जित हो जाने के बाद भी विसर्पणकारी शक्तियां क्रियाशील रहती हैं, तो विसर्जित कर चुकी मृदा के नीचे की परत भी ढलान पर नीचे की ओर सरकने लगती है और अर्थात उपमृदा आधार सेल की परत का भी निम्न ढाल की ओर विसर्पण होने लगता है। उसी प्रकार इस प्रक्रिया को शैल विसर्पण कहते हैं। यह भी एक, एक आकृति है, शैल विसर्पण है, इसे भी आप लोग देख लीजिए। फिर आप देखिए ढाल मलबा तथा पाद मलबा। परतों के पार्श्व पर छोटे छोटे आकार के शैल खंडों कोणीय शैल मलबे के ढेर को एक ढेर एकत्रित हो जाते हैं। यह कोणीय मलबा ढेर ढाल के आकार के होते हैं और यह ढाल साधारणतः एक समान कोण के अर्थात क्षैतिज आधार से 35 से 37 डिग्री तक ही रहते हैं। इनका, इनको पाद मलबा या ढाल मलबा भी कहते हैं। फिर आप देखेंगे मृत्तिका सर्पण और दो शब्दों आप देखेंगे सॉलिफ्लूशन दो शब्दों सॉइल और फ्लो से बना है, जिसका अर्थ है मृत्तिका प्रवाह। और यह क्रिया शीत जलवायु वाले उन इलाकों में होती है जहाँ प्रचुर मात्रा में हिमपात होता है और शीत ऋतु में भूमि पर बर्फ की चादर छा जाती है और गर्मी यानी कि ग्रीष्म ऋतु में हिम के पिघलने के पश्चात भी कुछ क्षेत्रों में हिम जमी रहती है और ऐसे क्षेत्रों में मृत्तिका सर्पण की क्रिया होती है। जैसे आर्कटिक बर्फ के टुंडा प्रदेशों में स्थायी तुषार भूमि के क्षेत्रों पर ग्रीष्म ऋतु के आरंभ होने पर ऊपरी ऊपर की हिम पिघलने लगती है, जबकि उसके नीचे की भूमि अभी हिमावृत अवस्था में ही रहती है और इस अवस्था में मृत्तिका पूर्णतः संतृप्त अवस्था में होती है और उसका जल नीचे हिमीभूत स्तर तक नहीं पहुंच पाता है। और यह संतुप्त संतुप्त मृत्तिका मंद गति से ढाल के साथ साथ गुरुत्वाकर्षण के प्रभावाधीन संचारित होती रहती है। इस गति इसकी गति इतनी धीमी होती है कि सर्पण दिखलाई ही नहीं देता और इससे पर्वतीय ढालों पर वेदिकाएं और संस्थानों का निर्माण होता है, स्टेप्स का निर्माण होता है। यहाँ आप लोग देख लीजिए कुछ आकृति है मिट्टी का सर्पण दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिखेगा तो कहाँ जाएगा भाग के। यहाँ भी आप देखिए मृदा प्रवाह, यह एक ऐसा बृहद संचलन है जिसमें ढाल के ऊपरी भाग का शैल पदार्थ वर्षा के जल के वेग से गुरुत्व की शक्ति द्वारा खींचकर उस ढाल के निचले भाग की तरफ ओर फिसलता रहता है। और आर्द्र जलवायु के प्रदेशों में जल से संतृप्त मृत्तिका आवरण प्रस्तर, चिकनी मिट्टी और शैल मृत्तिका आदि का बहुत बड़ी मात्रा में संचलन अति तीव्र गति से केवल चंद घंटों चंद घंटों में ही होता है तो उसे मृदा प्रवाह कहते हैं। और चित्र में मृदा प्रवाह में यह स्पष्ट किया गया है कि ढाल के ऊपरी भाग से मलबा जिस प्रकार अप अवसर्पित होता है और सीढ़ीनुमा वेदिकाएं अवशिष्ट रह जाती हैं जो कि चापाकर भित्ति जैसे कगारों द्वारा घिरी घिरी हुई हैं। संतृप्त पदार्थ के बाद धीमी गति से प्रभावित होने से जो भू आकृति निर्मित होती है वह एक उभरे हुए अग्र अंगृष्ट की आकृति की है। और पर्वतीय प्रदेशों में मृदा प्रवाह के कारण जल की विशाल मात्राएं अवरुद्ध हो गई हैं और कई स्थानों पर झीलों के का निर्माण हो गया है। और झेलम बेसिन नेपाल के पूर्वी एवं दक्षिणी भागों में इस प्रकार की झीलें मिलती हैं। और मृदा प्रवाह द्वारा रेल मार्गों और सड़कों का अवरोध हो जाता है। और स्वीडन, नॉर्वे तथा कनाडा के उत्तरी भाग में मृदा प्रवाह का प्रस्ताव प्रभाव विशेष रूप से देखने को मिलता है। यहाँ भी देखा देख लीजिए आप लोग, ये आकृति है। चूने के प्रदेश में अपरदित स्थलाकृतियाँ आप लोगों को दिखाई दे रही हैं। तो ये छोटी छोटी घटनाएं हैं, इन्हें भी देखते रहा करिएगा, देखते रहना चाहिए भी। और इसमें आप देखेंगे भ्रंश घाटी हो, ये बात हो रही है। इसमें आप देखेंगे यहाँ नीचे भूस्खलन। भूस्खलन का अभिप्राय किसी आवरण स्तर या आधार सेल के वे बेहद संचलन जो गुरुत्व शक्ति के प्रभाव से ढाल के ऊपरी भाग से नीचे की ओर होते हैं। और पर्वतीय प्रदेशों में भूस्खलन प्रवाह होते रहते हैं और आप लोग सुनते रहते हैं भूस्खलन हुआ है, इतने लोग दब गए, यहाँ हुआ है। एकदम भारी मात्रा में मलबा नीचे की ओर आता है जिससे भारी जान माल की हानि भी होती है। उत्तराखंड में हाल देखिए और हिमाचल प्रदेश में आपको इस तरह की घटनाएं देखने को मिलेंगी। भूस्खलन निम्न प्रकार के होते हैं। शैल स्खलन, इस प्रक्रिया में एक बेहद शैल खंड किसी पर्वतीय धीमी ढाल के सहारे संस्तरण तल या भ्रंश तल पर सामूहिक रूप से लुढ़कता और फिसलता है। एक बेहद आधार शैल अपने ढलवा आधार तल के ऊपर समर्पण सम, सर्पण करती है। इसे शैल स्खलन कहते हैं। क्या कहते हैं? शैल स्खलन। अवसर्पण किसे कहते हैं? इस प्रकार के भूस्खलन के में शैलों का कर्तन होता है और एक शैल ब्लॉक अपने मूल स्थान से विवादित होकर विदारित होकर ढाल के निचले भाग की ओर घोड़ी गति से विसर्पण करता है। और इस प्रक्रिया में सामान्यतः शैल खंड का विसर्पण घोड़ी गति से वक्रित अवतल ढाल पर होता है। इसमें विसर्पण तल एक अति प्रवण ढाल के नीचे वक्राकार होता है और अवसर्पण में एक बेहद आधार शैल अपने वक्रित सर्पण तल के ऊपर घूर्णन गति से संचलन करता है। शैलपात क्या होता है?
यह क्रिया स्खलन में से मिलती जुलती है। इसमें अति प्रवण भृगु से बेहद शैलखंड अकेले ब्लॉक के रूप में गिरते रहते हैं। अकेला शैलखंड इतना छोटा भी हो सकता है जितना कि एक गोलाश्म, और इतना बड़ा भी हो सकता है जितने कि समस्त नगर की एक ब्लॉक हो। यह बात उस भृगु भी भूमि की संरचना और उस शैलखंड के टूटने की विधि पर निर्भर करे करेगी कि उस गिरने वाले शैल का आधार कितना बड़ा होगा। और गिरने के पश्चात भी उस महान खंड के टूट टूट कर बड़े ब्लॉक उस क्षेत्र में फैल जाते हैं और छोटे बड़े आकार का मलबा और बालू बिछा सकता है तथा भृगु के ऊपरी मुख पर स्पष्ट चिन्ह अंकित कर सकता है। और हिमालय और आल अल्पस पर्वत क्षेत्रों में शैलपात के अनेक उदाहरण आपको देखने को मिलते हैं। मलबा स्खलन, जो शैल खनिज पदार्थों, मृत्तिका, बालू, गोलाश्म और अन्य शैलों के रूप में अपने मूल स्थान से पृथक हो, अलग हो गया है और ढाल के नीचे की ओर को खिसकता हुआ वहां से हटकर किसी अन्य स्थान पर पुनर्निक्षेपित हो गया है, वह बिखरे पदार्थ का एकत्रित ढेर मलबा स्खलन कहलाता है। यह वह मलबा समूह नीचे की ओर तीव्र गति से विसर्पण करता है तो वह क्रिया मलबा स्खलन कहलाती है। और यदि वह बिखरे मलबे का समूह अत्यंत तीव्र गति के साथ ऊंचाई से नीचे की ओर गिरता है तो उसे मलबा पात कहते हैं। और इसके अनेक उदाहरण बेहद हिमालय की घाटियों में लगभग सभी ऋतुओं में मिलते हैं इस तरह के। और ज्वार ज्वालामुखी उद्गार के बा, बाद भारी वर्षा होने के कारण ज्वालामुखी राख और धूल गीली होकर पंख का रूप धारण कर लेती है और यह पंख ढाल के साथ साथ नीचे की ओर खिसकने लगता है। और एक तरह से आप देखिए कि ये आपका किस तरह से एक तरह से अपरदन की तरह आप लोग देख रहे हैं इसे, ठीक है। और आज हम लोग अपक्षय के बारे में बात कर चुके हैं, अच्छे से बात कर चुके हैं। कोई सवाल हो आपका, सुझाव हो मेरे लिए तो ज़रूर आप लोग नीचे बता सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग प्लेट विवर्तनी विवर्तिक सिद्धांत के बारे में बात करेंगे, प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के बारे में, ठीक है। ये छोटी छोटी क्लासें हैं, आप देखिए आसानी से बड़े जल्दी कवर होती जा रही हैं।